हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे channel पर स्वागत है। आज हम जो रेसिपी बनाएंगे बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। आज हम Mayonnaise की जगह खाने के लिए एक हेल्दी स्प्रेड बनाएंगे जो आप Mayonnaise की जगह यूज़ कर सकते हैं। ब्रेड में, पिज़्ज़ा के साथ कभी भी खाइए, बहुत अच्छा लगेगा, डाल के खाइएगा आप इसको। और बच्चों के लिए तो Mayonnaise वैसे भी हेल्दी नहीं होती है, तो आज मैं जो ये स्प्रेड बनाना बताऊंगी इसको आप आराम से बच्चों को बना के दीजिए, बहुत अच्छा लगेगा उन्हें। अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिए जिससे आपको नई और मज़ेदार रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी आज की हेल्दी रेसिपी बनाना। तो इसके लिए सबसे पहले हम ले लेंगे Paneer. मैंने यहाँ पे 100 ग्राम Paneer लिया है। उसको इस तरह से हम हाथों से तोड़ के मिक्सचर जार में डाल देंगे और इस तरह से हमें इसे तोड़ना है। साथ ही हम इसमें डाल देंगे हाफ टेबल स्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टेबल स्पून चीनी। इन दोनों को डाल के सबसे पहले हम इसे ऐसे ही पीस लेंगे, इसमें अभी अभी कुछ भी नहीं डालना है। तो ये देखिए मैंने बिना कुछ डाले ही इसको Paneer को, चीनी और नमक को मैंने इस तरह से पीस लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे 5 से 6 टेबल स्पून दूध। मैंने यहाँ पे घर का ही दूध यूज़ किया है। आप अगर दूध नहीं डालना चाहते हैं तो दूध की जगह आप दही भी डाल सकते हैं। और थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के हम इसको पीसेंगे और इसका एक बैटर रेडी करेंगे। बहुत ज़्यादा पतला बैटर हमें नहीं बनाना है इसका। तो ये देखिए मैंने इसमें 5 चम्मच दूध डाला है अभी और इसको एक बार ऐसे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसको एक बार ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा दूध डाल के इस तरह से मैंने इसको ग्राइंड कर लिया। अगर आप इसको थोड़ा सा पतला करना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा दूध या दही और भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक। तो ये देखिए मैंने इसको इस तरह से बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है पूरे बैटर को। तो अब चलिए हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। तो इसमें हम सबसे पहले डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर, हाफ टेबल स्पून है। अब इसमें डाल देंगे half tablespoon chilli flakes. Chilli flakes optional है, आप अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप स्किप कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें डाल देंगे Oregano हाफ टेबल स्पून। और ये मैंने यहाँ पे 2 से 3 अजवाइन की पत्तियाँ थी उसको मैंने कट कर लिया है। इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो काली मिर्च का पाउडर ही बहुत है बच्चों के लिए, और बच्चे ज़्यादा तीखा पा-, खाना पसंद करते हैं, आप Chilli flakes आराम से डाल सकते हैं। तो इनको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गए हैं और हमारा जो स्प्रेड है वो बन के रेडी है। अब हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे ऊपर से गार्निश के लिए Chilli flakes और एक चुटकी Oregano. तो ये जो हमारा हेल्दी स्प्रेड है, Mayonnaise का हेल्दी ऑप्शन है, आप इसको आराम से घर पे बनाइए, बच्चों को दीजिए, ब्रेड के साथ खाइए, समोसे के साथ खाइए, किसी के साथ भी खाइए। ये बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही टेस्टी है, बच्चों के लिए भी अच्छा है, हमारे लिए भी अच्छा है। आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो नीचे लाइक का बटन है उसे प्रेस करना ना भूलें। साथ ही अगर अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे आपको नई और मज़ेदार रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। Thank you.